उसकी और इसकी परिभाषा एक हो गई।
देखिए,
अब क्या उसको मौका नहीं मिल गया इस प्लेग्राउंड में आए और इनको क्राउड आउट कर दे?
नहीं, वो तो देखिए, मैं तो कहता कंपटीशन, मोनोपोली एंड हो और कंपटीशन हो। मेरे से अच्छे डॉक्टर हैं, उसका अर्थ ये नहीं है कि मैं अच्छे डॉक्टर हूं तो मैं उस हॉस्पिटल में जाके प्रैक्टिस ही ना करूं जिसमें अच्छा डॉक्टर है। मैं भी वहां जाऊंगा और भविष्य ही निर्धारित करेगा कि अच्छा डॉक्टर कौन है। ठीक उसी प्रकार लता मंगेशकर जी हैं, तो क्या कोई और अच्छे और गायक गाना नहीं गाए क्या? बिल्कुल गाए, उसी मूवी में गाए, वो भी आगे बढ़े। तो मुझे ये कहना कि कोई एक बड़ा प्लेयर है इसलिए वो छोटे प्लेयर को खा जाएगा और उसे एक अलग कूप में रखना चाहिए, मैं इसके हक में नहीं हूं। एक ग्राउंड में दोनों आए, कोई बुराई नहीं है, कंपीट करे, मोनोपोली खत्म हो। हम फार्म लॉज में भी यही कह रहे हैं कि मोनोपोली को एंड करिए, आप ऑप्शन दीजिए, ऑप्शन देंगे तो बेहतर जो होगा वो जनता चुनेगी।
कृषि कानून के खिलाफ तो आज भी आपके कई सांसद ब्लैक पहन के आए थे।
इन्होंने एक टिप का उदाहरण दिया, हालांकि मुझे वो अच्छा नहीं लगा व्यक्तिगत रूप से, क्योंकि ये भारत सरकार की कॉन्ट्राडिक्टरी बात कर रहे हैं और मेरी सरकार की कॉन्ट्राडिक्टरी बात मैं सहन नहीं करता हूं। प्रधानमंत्री जी क्या 6000 रुपये किसानों को देते हैं तो वो टिप है? इन्होंने कहा मैं टिप नहीं देना, वो गलत बात है, मुझे उससे ठेस पहुंची व्यक्तिगत रूप से।
चलिए तो आराम से मैं हाँ फेस ठीक करता हूं।
फिर दूसरी बात, 500 रुपये प्रधानमंत्री जी ने विमेन जो महिलाओं को दिए कोरोना काल में, क्या वो टिप थी? वो टिप नहीं है, वो देश के लोगों का हक है देश की सरकार पे, इसलिए उसको टिप के साथ तुलना मत कीजिए। आप अपनी बातों को और प्रधानमंत्री जी की बातों को खाने की टेबल पे कॉन्ट्राडिक्ट करना गलत है।
एक जवाब ले लेते हैं टिप पे।
एक मिनट रुक जाइए, एक मिनट रुक जाइए, मैं जो पूरी बात करनी। फिर इन्होंने कहा कि हम MSME की हम उनको स्वयं को खड़ा करना चाहते हैं। आप आलोक जी, आप एक्सपर्ट हैं, Sambit भैया आप डॉक्टर रहे हुए हैं, अभी तो शायद प्रैक्टिस नहीं करते हैं, करते हैं?
आइए करेंगे, आइए आइए, आप मेडिसिन देते हैं।
अच्छा,
<laughs>
वो बुला रहे आपको कि मेडिसिन
नहीं करते हो। अच्छा, मुझे ये बताइए, जब बच्चा पैदा होता है तो उसको मेरे हमारी तो संस्कृति ये है, मेरी जो सभ्यता है वो बता रहा हूँ कि उसका हाथ पकड़ के हम उसको चलना सिखाते हैं। जब वो साइकिल चलाता है तो मेरा जो बेटी साइकिल चलाती तो मैं पीछे पीछे उसके दौड़ता हूँ, हालांकि ज़्यादा नहीं दौड़ पाता हूँ पर फिर भी कोशिश करता हूँ वो नहीं गिरे। तो ये कह रहे हैं कि हम तो आत्मनिर्भर, अरे भैया बच्चा पैदा होते ही आत्मनिर्भर नहीं बनता है।
ठीक
MSME जब अगर जो आपदा में है तो उनकी हैंड होल्डिंग करनी पड़ेगी। जो दुनिया के दूसरे देश से आप हर चीज कंपेयर करते हो तो MSME को प्रोटेक्शन क्यों नहीं देते?
ठीक,
और मिडिल इनकम ग्रुप जो कि हम सब लोग हैं उनको प्रोटेक्ट क्यों नहीं करते? लोगों की नौकरियां गई है, भोजन वो मतलब उनकी सैलरी कट हुई है, उनकी स्पेंडिंग कम हुई है, उनके लिए पे चेक प्रोटेक्शन प्रोग्राम क्यों नहीं लाते?
वो बार बार नौकरियों का जिक्र कर रहे हैं।
चलिए मैं आप जवाब दे दूं। देखिए, इन्होंने टिप की बात कही, बिल्कुल टिप देना चाहिए। इन्होंने कहा कि 6000 रुपए जो हम प्रति वर्ष किसान सम्मान निधि के रूप में देते हैं या 500 रुपए महिला को अगर हमने दिया इस समय जब लॉकडाउन हुआ था तो क्या गलत? बिल्कुल गलत नहीं था। और इस भाई के लिए भी अधिकार है, वो भी हिंदुस्तानी है, देना चाहिए। मगर इन्होंने कहा जब बिटिया हमारी भागती है, साइकिलिंग करती है, तो हम पीछे पीछे, मेरे पिताजी भी जब साइकिल हम कर रहे थे तो पीछे पीछे भागते थे, सरकार भागी पीछे पीछे, हर बेटे और हर बेटी के पीछे सरकार भागी और अभी भी भाग रही है, कभी नहीं गिरने देगी। मगर साथ में बेटा और बेटी के लिए माता और पिता ये भी कोशिश करते हैं कि ये इंडिपेंडेंटली साइकिल चला भी ले, मैं जीवन भर पीछे इसके ऐसे दो हाथ नहीं करता रहूं।
तो यहां पर कौन सी कोशिश की जा रही है?
देखिए दोनों है, आप देखिए किसान सम्मान निधि भी है और एक मिनट भाई, एक मिनट, आप देखिए उज्ज्वला के माध्यम से, चूंकि महिलाओं की भी बात हुई, बिटिया की भी बात हुई, उज्ज्वला एक और करोड़, 1 करोड़ और 8 करोड़ में एक और करोड़ ऐड कर दिया जाए उज्ज्वला, और गैस सिलेंडर दिया जाए, वो भी है।
नहीं, MSME
मैं उसको हैंड होल्डिंग भी मानूंगा और आत्मनिर्भर कर, देखिए वो बेसिक कम्युनिटी है, मगर इंफ्रास्ट्रक्चर पे स्पेंड करके एक आने वाले समय में हम अपने आप को कंसोलिडेट करें और हम अपने आप को बड़े स्पेंडिंग के माध्यम से खड़ा करें, ये हिंदुस्तान के लिए बहुत आवश्यक है, वरना हिंदुस्तान का स्पाइन और मेरुदंड जो है वो टूट जाएगा। Remember there is a very famous proverb, एक कहावत है कि किसी को मछली देना तो ठीक है, मगर मछली देने से अच्छा है रोज रोज कि उसे मछली पकड़ना सिखा दो, तब वो आत्मनिर्भर। हमने मछली दिया भी है, देते भी रहेंगे और साथ में मछली पकड़ना सिखाएंगे भी।
मुझे ये बताइए, जस्ट क्लोजिंग कमेंट, MSME को आपने क्या दिया है डायरेक्ट?
एक जल्दी से क्लोजिंग कमेंट आपका। हाँ ठीक है,
मेरा सवाल वही था। आपने प्लीज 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 एक मिनट प्लीज भाई साहब सुन लीजिए।
मैं डायरेक्टली बोल रहा हूं 15,700 करोड़ रुपए।
भाई साहब आपने कहा हम तो उनको आत्मनिर्भर बना रहे हैं, मैं पूछ रहा हूं उनको आपने क्या दिया, नंबर 1। दूसरा आप उत्तर दे दीजिएगा बाद में, जो मिडिल इनकम ग्रुप है उनको क्या रियायत मिली इस टैक्स में, और रियायत क्यों मांग रहे हैं, क्यों अपेक्षा है हम लोगों को, उसका भी कारण बता रहा हूं, क्योंकि हमारी नौकरियां गई है, हमारे घर में सैलरी कट हुई है, उनको क्या रियायत, उनकी टेक होम सैलरी कितनी बढ़ी।
ठीक ठीक,
अच्छा गौरव जी,
एक मिनट श्वेता जी, एक लाइन और,
मैं जल्दी से,
नहीं, खाने का टाइम खत्म हो गया है।
एक लाइन और, एक लाइन और, डिस्पोजेबल इनकम उनकी आपने कैसे बढ़ाई है, और लास्ट बट not least प्रत्यक्ष रूप से रोजगार सृजन के क्या माध्यम है इस बजट।
ठीक, बहुत सारे सवाल है मगर एक लाइन में एक पॉजिटिव नोट में खत्म करूंगा। आज मुझे लगता है इस बजट में एक बहुत पॉजिटिव बात हुई कि 35,000 करोड़ रुपए वैक्सीनेशन के लिए आवंटित किया गया है और निर्मला जी ने कहा है आवश्यकता पड़ने पर इससे अधिक भी हम पैसा देंगे।
तो क्या लोग आएंगे वैक्सीन लगाने के बाद अब खाने की थाली के लिए, जैसे हम सब बैठे हुए हैं यहाँ पर?
ये बहुत बड़ी बात है। और मैं आज यहां कॉम्प्लीमेंट कर दूं, यहां पहली बार मैं अपने जीवन में देख रहा हूं कि 3 महिलाएं, आज आपने सच में खाया है कि नहीं मुझे पता नहीं, मगर चम्मच मुंह तक तो ले रही थी आप लोग।
हाँ, किसी दिन खाने पे।
<laughs>